RAS Kaise Bane Shunya se Shikhar web series के फोर्थ एपिसोड में आरएएस टॉपर 2007 bl Meena sir ने सफलता के बाधक तत्व क्या होते हैं विद्यार्थियों को विस्तार से समझाया। नमस्कार, मैं हूं dr nidhi chaturvedi. IAS RAS में सफलता अवश्य मिलती है, लेकिन सिर्फ उन विद्यार्थियों को जो बाधक तत्वों पर विजय प्राप्त करके सहायक तत्वों को अपनाकर पढ़ाई करते हैं। नमस्कार सर,
नमस्ते,
Episode 5 में आपका स्वागत है।
Thank you madam.
Sir, लाखों विद्यार्थी आपके मार्गदर्शन में रहकर सफलता अर्जित करना चाहते हैं।
बिल्कुल
मैं आपसे कुछ प्रश्न करना चाहूंगी।
करिए।
मेरा पहला प्रश्न आपसे, सहायक तत्व होते क्या हैं?
प्रतियोगी विद्यार्थी उसी तरह जीता है जिस तरह दो राज्य के राजा महाराजा किसी सीमा पर युद्ध की तैयारी करते थे। अब बाधक तत्व वो जो असफलता में कारक बन जाते हैं और सहायक तत्व वो जो किसी भी सफलता रणनीति के लिए सहायक की भूमिका निभाते हैं। एक विद्यार्थी का
जी।
वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखना, जीवन के प्रति वैज्ञानिक नजरिया रखना, सोच पूरी तरह सकारात्मक रहना, प्राकृतिक शक्तियों से लगातार लड़ते रहना और धैर्य संयम के साथ अचीवर्स, जो अचीव अर्थात जो गोल होता है उसका, जिसे हम लक्ष्य कहते हैं, वो हर पल, हर दिन, हर घंटे हमेशा उसके सीने में धधकते रहना चाहिए।
जी। बिल्कुल। जी सर,
ना संघर्ष ना तकलीफ, क्या मजा है जीने में, तूफान भी हार जाएंगे जब लक्ष्य रहेगा सीने में।
बिल्कुल सर।
एक प्रतियोगी विद्यार्थी को हर दृष्टिकोण से भगवान कृष्ण ने जिस प्रकार से महाभारत के युद्ध में हर कठिन घटना को किस तरह से धैर्य और संयम के साथ, मैनेजमेंट के साथ, एक बहुत शानदार मैनेजमेंट,
जी। बिल्कुल।
हनुमान जी ने रामायण में जो भूमिका निभाई थी, हर कठिन परिस्थितियों को किस तरह से सहायक बना लिया, अपनी तरफ मोड़ लिया। तकलीफ बहुत आती है विद्यार्थी के लिए, लेकिन तकलीफ से लड़ने की जो रणनीति होती है वो क्या है?
बिल्कुल सर।
सहायक तत्व होती है। विद्यार्थी को अपने जीवन की यात्रा जो है,
जी।
पूरे जीवन का रोड मैप बना लेना चाहिए। क्या एसडीएम होता है, कैसे प्रमोशन होता है, एडीएम क्या करता है, प्रमोशन के बाद कलेक्टर कैसे बनते हैं, कलेक्टर का कार्य क्या होता है, इसके बाद कमिश्नर बनते हैं, सरकार की नीतियां बनाते हैं, जनता जो मांग रखती है अर्थात गरीबों के हितैषी बनते हैं।
जी।
एक रोड मैप यदि विद्यार्थी ने बना लिया अपने जीवन का, तो वो एक पल भी जो गलत कार्य होता है, अर्थात जिन्हें हम बाधक तत्व कहते हैं,
जी। बात जी सर।
वो कभी उनकी तरफ जाता ही नहीं है। अब ये रोड मैप क्या है?
जी सर, ये रोड मैप क्या है, विद्यार्थी आपसे जानना चाहेंगे।
ये रोड मैप है, विद्यार्थी जब ये तय कर लेता है कि मुझे जीना कैसे है, मुझे गरीब रह के जीना है या मुझे अमीर रह के जीना है, मुझे सम्मान के साथ जीना है या मुझे अपमान के साथ जीना है, मुझे सामाजिक प्रतिष्ठा चाहिए या मुझे सामाजिक प्रतिष्ठा नहीं चाहिए, ये से कहते हैं रोड मैप।
जी सर। बिल्कुल।
अब ये रोड मैप वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ही बनेगा।
जी सर।
किस प्रकार PRE Exam होगी,
बिल्कुल।
उसमें क्या-क्या सब्जेक्ट होंगे,
जी।
किसी भी दृष्टिकोण से एक पल भी उसके मन में यह नहीं आना चाहिए कि मेरा रिजल्ट कैसा आएगा। रिजल्ट के प्रति विद्यार्थी का ध्यान कभी जाना ही नहीं चाहिए। वो फेल हो रहा है, वो पास हो रहा है, उसका क्या होगा, एक पल के लिए भी एक अच्छा विद्यार्थी, एक सक्षम विद्यार्थी, एक साहसी विद्यार्थी, एक संकल्पवान विद्यार्थी, एक दृढ़ निश्चय विद्यार्थी को एक पल भी यह नहीं सोचना चाहिए रिजल्ट कैसा आएगा।
जी। विद्यार्थी
उसने जो रोड मैप बनाया है निश्चित रूप से ऐसा ही बनेगा। उसे देश में क्या करना है, उसे राज्य में क्या करना है, उसे आरएस बनकर, एसडीएम बनकर, कलेक्टर बनकर, मुख्यमंत्री के साथ योजनाओं में वार्तालाप करनी है। यदि वो आईएएस बनता है, टॉप रैंक प्राप्त करता है, तो वो प्रधानमंत्री के साथ पीएमओ में रहता है और देश की योजनाओं में अपना नेतृत्व, अपनी भूमिका निभाता है।
जी।
यह है वो रोड मैप। अब यदि उसने रोड मैप बनाया नहीं अपने जीवन का, हो सकता है वो छोटी परीक्षाएं देने में अपना समय बर्बाद कर दे, हो सकता है वो भयभीत हो जाए, हो सकता है वो हमेशा डर के साये में डूब जाए।
जी। बिल्कुल।
इसलिए उस विद्यार्थी को वैज्ञानिक दृष्टिकोण का जो रोड मैप मैं आपको समझा रहा हूं, 10वीं क्लास, ट्वेल्थ और बीए करते समय, एमए करते समय ही बना लेना चाहिए, नहीं वो प्री में फेल होगा।
ग्रेजुएशन।
किसी भी प्रकार से आरएस मेंस के चारों पेपरों में कहीं भी उसे कोई अड़चन नहीं आएगी।
जी।
निश्चित रूप से वो शानदार अच्छे अंक प्राप्त करेगा। किसी भी दृष्टिकोण से तीसरे चरण में जब इंटरव्यू होगी वो बिल्कुल उसकी कमजोर नहीं होगी, क्योंकि जब वो रोड मैप बना रहा है तो वो अभिव्यक्ति कौशलता को बढ़ा रहा है, वो अपनी वार्तालाप किस तरह से कर रहा है, सवालों के जवाब वो कैसे दे रहा है, पढ़ते समय वो अभ्यास दर अभ्यास जिज्ञासु बनता जा रहा है, वो पीपासु बनता जा रहा है, उसके भीतर से एक आग धधक रही है कि मुझे टॉप रैंक लानी है, मेरे जीवन की यात्रा जो है वो जन्म से लेकर मृत्यु तक।
इंटर बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
उसने वैज्ञानिक दृष्टिकोण से एक किताब लिख डाली है। अपनी जिंदगी की जब किताब जब लिख देता है तो हर पन्ना, हर पेज दिनों दिन आगे की तरफ बढ़ता ही चला जाता है।
जा रहा। सर, आपने अभी बोला कि उसे रिजल्ट पर ध्यान नहीं देना चाहिए, लेकिन ये उसके लिए कैसे संभव है, क्योंकि वो तो पढ़ाई रिजल्ट के लिए ही कर रहा है।
पढ़ते समय जिसका रिजल्ट पर ध्यान जाएगा तो वो रिजल्ट उससे बेचैन करेता है।
जी। बिल्कुल।
अब जब विद्यार्थी पढ़ेगा और बेचैनी बीच में आ गई तो मन दुखी होता है।
जी।
लेकिन वो सुबह से शाम तक, मैं जो कह रहा हूं उसको समझने की कोशिश करें कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या है, क्या है ये वैज्ञानिक दृष्टिकोण।
जी। बिल्कुल।
ये सुबह से शाम तक 24 घंटे का उसका मैनेजमेंट है, उसका टाइम मैनेजमेंट है।
जी।
365 दिन उसे क्या करना है, कैसे जीना है, कैसे अपने आप को बलशाली बनाना है, अपनी स्मरण शक्ति को कैसे तेज करना है, योग करना है, प्राणायाम करना है, मेडिटेशन करना है, अच्छे दोस्तों की संगत बनानी है, अच्छे मार्गदर्शक श्रेष्ठ टीचरों के साथ 24 घंटे उसे रिहर्सल की भूमिका में रहना है।
जी।
ये है उसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण। एक उदाहरण के साथ समझाता हूं।
जी सर।
जंगल में दो जानवर हैं,
बिल्कुल।
शेर और हिरण, और दोनों ही जीना चाहते हैं।
जी। जी।
जैसे ही सुबह होती है, हिरण जागता है और यह सोचता है, यदि आज मैं तेज नहीं दौड़ा, तेज नहीं भागा, तो शेर मेरा शिकार कर लेगा।
जी।
इसलिए वो जिंदा रहने के लिए दौड़ता है।
जी सर।
ये उसकी सोच है। उसी सुबह में एक शेर जागता है और वो क्या सोचता है, यदि आज मैं तेज नहीं दौड़ा तो मैं शिकार नहीं कर पाऊंगा, तो भूखा मर जाऊंगा।
जी। बिल्कुल। मर जाऊं।
दौड़ना दोनों को ही पड़ता है। यही प्रतियोगी विद्यार्थियों के जीवन की एक वैज्ञानिकता है।
जी।
हर व्यक्ति पढ़ रहा है, हर विद्यार्थी पढ़ रहा है, लेकिन शेर को यहां ईश्वर के द्वारा योग्यता नहीं मिली है कि तेज दौड़ने की।
जी।
ध्यान से समझें, शेर को तेज दौड़ने की योग्यता ईश्वर के द्वारा नहीं मिली है। शेर को जिंदा रहना है।
बिल्कुल।
यदि वो जिंदा तभी रह पाएगा जब वो हिरण से ज्यादा दौड़ने की प्रैक्टिस करेगा,
जी।
और वो प्रैक्टिस दर प्रैक्टिस दर, अभ्यास दर अभ्यास दर अभ्यास दर अभ्यास दर, वो ऐसा बन जाता है कि वो कभी शिकार अर्थात भूखा मरता ही नहीं है।
का नहीं मरता। जी।
तो जिस विद्यार्थी ने शुरुआत में ही इन सहायक तत्वों को समझ लिया, बाधक तत्वों से दूर रहा, सहायक तत्वों के आधार पर इनको अपना करके पढ़ाई की, वो विद्यार्थी निश्चित रूप से आईएएस बनता है, आईपीएस बनता है, आरएस बनता है, आरपीएस बनता है, टॉप रैंक लाता है।
जी। जी। पढ़ाई। आरपीएस।
अब यहां मैडम
जी।
क्यों ऐसा करेगा विद्यार्थी, ये सबसे बड़ी समस्या है।
जी सर। जी बिल्कुल सर।
उस विद्यार्थी को अपने जिंदगी का लाभ और हानि सोचना होता है।
जी सर।
जब वो पढ़ाई करेगा तो उस पढ़ाई में उसे मजा आना चाहिए,
हाँ। बिल्कुल सर।
एक इंटरेस्ट पैदा होना चाहिए, उसे भीतर से खुशी होनी चाहिए।
तभी वो पढ़ पाएगा।
कौन सी खुशी? जो मैंने आपसे कहा था कि एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण जब उसने अपनी जिंदगी की तरफ बना लिया तो उसे खुशी होनी चाहिए, मेरा रिजल्ट आएगा, मैं आरएस बनूंगा या मैं आरपीएस बनूंगा, मैं आगे जिंदगी कैसे जीऊंगा, मेरा परिवार कितना सम्मान प्राप्त करेगा, मेरा भी क्या सम्मान होगा, जिंदगी भर मेरे पास गाड़ी होगी, जिंदगी भर मेरे पास बंगले होंगे, अड़ोसी पड़ोसी आगे पीछे सभी दोस्त मुझे सम्मान की दृष्टि से देखेंगे, कहीं पर भी मुझे किसी भी दृष्टि से कभी लाइन नहीं लगनी पड़ेगी।
बना लिया। बिल्कुल। बिल्कुल।
मैं जहां भी जाऊंगा, बहुत प्रैक्टिकल बात समझा रहा हूं, जहां भी जाऊंगा मेरे रहने के लिए सर्किट हाउस होगा, मेरे रहने के लिए मुझे डाक बंगला मिलेगा।
बिल्कुल। जी।
जिंदगी में उसे कभी खड़ा रह करके कभी लाइन नहीं लगना है किसी टिकट की, उसे आगे से आगे सुविधाएं मिलती जाएगी। कभी भी वो वैसे कोई मानसिक और शारीरिक ईश्वर द्वारा दी गई तकलीफ को तो कोई भी बच नहीं सकता, लेकिन सिविल सेवक जो होता है, आईएएस, आईपीएस, आरएस और आरपीएस जो आज होते हैं, ये भारत की सबसे सम्मानजनक सेवा है।
जी सर। जी। जी सर, बिल्कुल।
सेवा तो सभी अच्छी है, लेकिन इनमें सम्मान ज्यादा है।
जी। जी बिल्कुल।
अब जब वो पढ़ेगा तो उसे प्रतिदिन प्रफुल्लित होकर के, खुश होकर के, खुश मिजाज होकर के, शौर्य, पराक्रम, साहसी, निडर होकर के 365 दिन जब वो गुजारेगा तो निश्चित रूप से वो सफल होगा।
तब उसका रिजल्ट उसे बेचैन नहीं करेगा, क्योंकि उसने ने सोचने की जरूरत ही नहीं है।
कभी भी उसे रिजल्ट के बारे में सोचने का मौका ही नहीं मिलेगा।
बिल्कुल, क्योंकि वो वैज्ञानिक दृष्टि रोड मैप बना लिया, रोड मैप बना लिया।
क्यों? क्योंकि उसने अपना क्या बना लिया, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से एक रोड मैप बना लिया। अब उसे पढ़ाई के अलावा टाइम ही जब नहीं मिलेगा, उसे कब 365 दिन का जो साइकिल का चक्र होता है, तब वो क्यों बेचैन होगा?
जी। बिल्कुल सर।
वो तो पहले से ही जीत चुका है।
जी सर।
जो पहले से <coughs> जीतने की ठान चुका वो कभी हारता ही नहीं है।
जी सर।
अब लेकिन उसे क्या सोच के चलना है? पढ़ना है। जीत गया तो जीत गया, हार गया तो सीख गया।
जी सर।
जरूरी नहीं है हमेशा सफलता ही मिलती है, जरूरी नहीं है हमेशा विफलता ही मिलती है, लेकिन सफलता और विफलता के लिए विद्यार्थी को एक पल भी, एक पल भी नहीं सोचना है, क्योंकि वो इतना सकारात्मक हो चुका है, उसका नजरिया इतना पॉजिटिव हो चुका है, उसका एटीट्यूड इतना अच्छा हो चुका है, उसकी संगत इतनी अच्छी हो चुकी है, वो इतने श्रेष्ठ मार्गदर्शन के बीच में रह रहा है, वो विषय विशेषज्ञों के साथ जब डिस्कस कर रहा है, निश्चित रूप से वह टॉप ही करता है, वो कभी असफल होता ही नहीं है।
जी। जी सर। Thank you so much sir, विद्यार्थियों को ये समझाने के लिए कि रोड मैप और वैज्ञानिक दृष्टिकोण उनकी जिंदगी में कितना महत्वपूर्ण है और क्यों होना चाहिए, क्योंकि विद्यार्थी तैयारी तो शुरू कर देता है लेकिन न उसके पास सही दिशा होती है और न सही तरह से मार्गदर्शन होता है। तो आज आपने ये विद्यार्थियों को बहुत बड़ी चीज समझाई है।
हर विद्यार्थी चाहता है हर विद्यार्थी टॉप रैंक प्राप्त करना चाहता है, लेकिन उसे ये ज्ञान मिल जाए, उसके भीतर से ये एक आवाज बुलंद हो जाए कि एक अंक ज्यादा लाने से, सेकंड टॉपर से एक अंक ज्यादा लाने वाला अपने बैच का जिंदगी भर टॉपर कहलाता है, जिंदगी भर टॉपर कहलाता है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। जी।
लेकिन ध्यान रहे यहां इस बात का, झूठी शान के परिंदे, झूठी शान के परिंदे फड़फड़ाते ज्यादा हैं, बाज की उड़ान में कभी आवाज नहीं होती।
जी। Very thank you so much,
जो विद्यार्थी लगातार पढ़ते रहते हैं, रिजल्ट उनका ही आता है। इसलिए प्रिय विद्यार्थियों, आप लगातार पढ़ते रहें, आत्मविश्वास बढ़ता चला जाएगा और जब रिजल्ट आपका आएगा उस दिन आप अपने आप इतिहास रचने के करीब पहुंच जाओगे।
thank you so much sir.
Thank you madam.
विद्यार्थी अपनी जिंदगी की किताब स्वयं लिखता है। वह उसका हर पेज इतने उत्साह के साथ लिखता है कि वो जैसे जैसे जन्म से मृत्यु की तरफ आगे बढ़ते हुए अपनी जिंदगी का रोड मैप बनाता है, तो अंत में उस उत्साह और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को रखते हुए वह अपने लक्ष्य को अवश्य प्राप्त करता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से जिंदगी जीने वाला विद्यार्थी वह एक सफल रोड मैप बनाने वाला विद्यार्थी कभी असफल नहीं होता। अगला एपिसोड जो आपकी जिंदगी बदल सकता है, देखिए और जानिए कि किस प्रकार एक विद्यार्थी टाइम मैनेजमेंट करके समय प्रबंधन के द्वारा अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकता है। धन्यवाद।